आज की इस कक्षा में हम वृत्त से संबंधित कुछ अभ्यास करेंगे। हमारा पहला प्रश्न है, इनमें से कौन सा वृत्त बड़ा है? आप तीन रंगों का वृत्त आप देख रहे हैं, तीन वृत्त, एक लाल, एक नीला और एक हरा। स्पष्ट रूप से हरा वाला वृत्त बड़ा है। इस तरह की चूड़ियाँ भी आपने देखी होंगी, छोटी चूड़ियाँ, बड़ी चूड़ियाँ। तो ये सबसे बड़ी चूड़ी कौन सी नजर आ रही है? सी नंबर की। अब हम दूसरा प्रश्न देखते हैं। दूसरा प्रश्न है, इनमें से किस वृत्त की त्रिज्या बड़ी है? यहाँ आप तीन वृत्त देख रहे हैं, एक लाल रंग की, एक नीले रंग की और एक सफेद रंग की। केंद्र से परिधि यानी जो घेरा है उसे मिलाने वाली रेखा ही त्रिज्या है, या इस, उसे इस तरह भी कह सकते हैं, केंद्र से घेरा या परिधि को मिलाने में जो दूरी तय हो रही है वो त्रिज्या है। तो आप स्पष्ट रूप से देख रहे हैं कि यह त्रिज्या किसकी बड़ी है? ए वृत्त यानी लाल वाले वृत्त की बड़ी है। हमारा तीसरा प्रश्न है, केंद्र से परिधि की दूरी क्या कहलाती है? तो इसका उत्तर हमारा है त्रिज्या। दो गुना त्रिज्या बराबर, यानी त्रिज्या का अगर हम दुगना कर दें तो क्या होगा? यह होगा व्यास। आ, हम लोग देखते हैं इधर, ये अगर वृत्त है तो ये हमारी त्रिज्या है, ये त्रिज्या हो गई, और इसी को हम दुगना कर दें, इधर बढ़ा दें तो ये अब हमारा व्यास हो गया, है ना? ये हो गया हमारा व्यास। इसी से संबंधित हमारा पांचवा प्रश्न है, त्रिज्या बराबर व्यास बटा, तो क्या होगा? व्यास को हम कितने से भाग दे देंगे कि त्रिज्या हो जाएगा? तो यहाँ हमने देखा था कि त्रिज्या को दुगना करते थे तो व्यास होता था, तो व्यास को हम आधा कर देंगे तो त्रिज्या होगा, यानी व्यास बटा दो। हमारा छठा प्रश्न है, यदि त्रिज्या बराबर तीन सेंटीमीटर तो व्यास क्या होगा? हम व्यास का फॉर्मूला जानते हैं, व्यास बराबर दो गुना त्रिज्या।
यानी व्यास त्रिज्या की दुगनी होती है। तो दो गुना, यहाँ हमारा त्रिज्या कितना दिया हुआ है? तीन सेंटीमीटर। तो दो गुना तीन, तो ये हमारा हो गया छह सेंटीमीटर। अब एक और प्रश्न लेते हैं, सातवां नंबर। यदि किसी वृत्त का व्यास बराबर आठ सेंटीमीटर हो तो त्रिज्या क्या होगी? फिर से हम देखते हैं, हमारा जो फॉर्मूला है आ, सभी को याद होगा, त्रिज्या बराबर व्यास व्यास बटा व्यास बटा दो। अब फिर से लिखते हैं इसको, व्यास बटा दो। तो व्यास यहां कितना है? आठ सेंटीमीटर बटा दो, तो ये हमारा हो गया चार सेंटीमीटर, है ना। ये व्यास है, ध्यान से पढ़िएगा। अब आठवां क्वेश्चन है, प्रकार की सहायता यानी कंपास की सहायता से चार सेंटीमीटर त्रिज्या का एक वृत्त बनाएं। तो यह प्रश्न आपको खुद से अपनी कॉपी में करना है, आ, प्रकार लेना है, कम, यानी कंपास लेना है और उससे आ, किस तरह से बनाएंगे मैं यहां बता देता हूं, थोड़ा सा आपको हिंट दे देता हूं, इसके बाद आप खुद करेंगे। आ, ये आ, प्रकार का जो नुकीला वाला भाग होता है, ये इसको हम यहां पर रखेंगे केंद्र की तरह, और जो पेंसिल वाला भाग होता है उसका वो जो सिरा होता है उसको सबसे पहले हम एक स्केल में चार सेंटीमीटर माप लेंगे त्रिज्या को और इस तरह से उसको घुमाएंगे, तो ये हमारा आ, बन जाएगा, वृत्त बन जाएगा। तो इसे आप स्वयं से करें।